Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस इंपॉर्टेंट लेक्चर में हम सभी डिस्कस करने वाले हैं केंद्रीय बजट यानी Union Budget 2024-25 को। तो 23 जुलाई 2024 को वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने लगातार अपने कार्यकाल का सातवां बजट पेश किया है। देखिए, 1 फरवरी 2024 को भी वित्त मंत्री nirmala sitharaman जी के द्वारा बजट पेश किया गया था, लेकिन वो अंतरिम बजट था। जिस साल लोकसभा के चुनाव आयोजित होते हैं हमारे देश में, तो उस साल अंतरिम बजट पेश किया जाता है 1 फरवरी को। ठीक है, तो इस साल 1 फरवरी 2024 को अंतरिम बजट पेश किया गया था, यानी कुछ समय के लिए यह बजट पेश किया गया था। तो अब नई सरकार बन गई है, उसके बाद ये अब केंद्र सरकार का नया बजट आया है। तो पिछले साल की तरह इस साल का भी बजट पेपरलेस बजट था, इस बात को आप याद रखिएगा। देखिए, बजट क्या होता है तो एक साल का लेखा जोखा होता है, यानी कि सरकार अगले एक साल में क्या करने वाली है इसका लेखा जोखा क्या कहलाता है, बजट कहलाता है। हमारे भारतीय संविधान में बजट शब्द का उल्लेख नहीं किया गया है, लेकिन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 के अनुसार एक वर्ष के केंद्रीय बजट को वार्षिक वित्तीय विवरण कहा गया है। ठीक है, बजट शब्द का उल्लेख नहीं है, बल्कि किस शब्द का उल्लेख है, वार्षिक वित्तीय विवरण का। 7 अप्रैल 1860 को देश का यानी भारत का पहला बजट ब्रिटिश सरकार के वित्त मंत्री जेम्स विल्सन ने पेश किया था, इस बात को आप याद रखिएगा। और स्वतंत्रता के बाद देश का पहला बजट किसने पेश किया था, वित्त मंत्री आर के सनमुखम चेट्टी ने। तो इन्होंने 26 नवंबर 1947 को यह बजट पेश किया था। उन्नीस सौ अंठावन उनसठ में देश के उस समय प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, तो उन्होंने बजट पेश किया था, क्योंकि उनके पास उस समय वित्त मंत्रालय भी था, तो वो ऐसा करने वाले देश के पहले प्रधानमंत्री बने थे, यानी बजट पेश करने वाले देश के पहले प्रधानमंत्री कौन है, पंडित जवाहरलाल नेहरू। और वित्त मंत्री का पद संभालने वाली और बजट पेश करने वाली पहली महिला कौन है, इंदिरा गांधी, और दूसरी महिला कौन है, nirmala sitharaman. तो ये फैक्ट भी आप याद रखिएगा। देखिए दोस्तों, 2016 तक फरवरी के आखिरी दिन बजट पेश किया जाता था, लेकिन 2017 से 1 फरवरी को बजट पेश होने लगा। 2017 में एक और बदलाव हुआ था कि रेल बजट को आम बजट में मिला दिया गया था। पहले क्या होता था 2017 के पहले कि आम बजट पेश किया जाता था, फिर उसके बाद रेल बजट पेश किया जाता था, यानी अलग से वो रेल बजट पेश किया जाता था, लेकिन 2017 में ये दोनों एक साथ पेश किए जाने लगे। 2020 में nirmala sitharaman ने एक टैबलेट से अपना भाषण पढ़ा था, इस बात को भी आप याद रखिएगा। 2020 में nirmala sitharaman जी ने बजट भाषण 2 घंटे 40 मिनट तक दिया था, जो कि सबसे लंबा बजट भाषण है।
और सबसे छोटा बजट भाषण दिया था 1977 में एच एम पटेल ने। इन्होंने केवल 800 शब्दों का बजट पेश किया था। चलिए दोस्तों, अब हम बजट 2024-25 से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट डिस्कस करते हैं। तो जब 2024-25 का बजट पेश किया गया था तो उसमें सरकार के द्वारा नौ प्राथमिकताएँ बताई गई थी। तो वो कौन कौन सी प्राथमिकताएँ थी? कृषि, रोजगार, social justice, manufacturing and service, energy, urban development, infrastructure, innovation, research and development और नेक्स्ट जनरेशन रिफॉर्म। तो ये नौ प्राथमिकताएँ बताई गई थी सरकार के द्वारा। इसके अलावा सरकार ने ये कहा था, यानी कि वित्त मंत्री ने ये कहा था कि ये जो बजट होगा इसमें चार मुख्य जातियों पर ध्यान दिया जाएगा। वो चार जातियाँ कौन है? पहली जाति बताई थी गरीब, दूसरी महिला, तीसरी युवा और चौथी अन्नदाता। तो इन चार मुख्य जातियों पर ध्यान देने की बात कही गई है इस बजट में। 2024-25 के बजट का मुख्य विषय क्या था? तो इसमें रोजगार, कौशल प्रशिक्षण, एमएसएमई और मध्यम वर्ग को शामिल किया गया था। अब हम डिस्कस करते हैं कि 2024-25 में किस क्षेत्र में कितना बजट दिया गया है, यानी कितने बजट का प्रावधान किया गया है। तो सबसे ज्यादा बजट दिया गया है रक्षा के क्षेत्र में। कितना बजट है? चार लाख चौवन हजार सात सौ तिहत्तर करोड़ रुपए का, ठीक है। और फिर इसके बाद अगर हम एजुकेशन की बात करें तो एजुकेशन में एक लाख पच्चीस हजार छह सौ अड़तीस करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है इस बजट में। हेल्थ पर नवासी हजार दो सौ सत्ताईस करोड़ रुपए का खर्च किया जाएगा, तो इनको भी आप नोट कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम अलग-अलग सेक्टर के बजट को डिस्कस करेंगे, जैसे किसानों के लिए क्या किया गया है, युवाओं के लिए क्या किया गया है, स्टूडेंट के लिए क्या किया गया है, नौकरी पेशा लोगों के लिए क्या किया गया है, तो इन सभी सेक्टर को डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं किसानों की। तो सरकार ने किसानों और कृषि क्षेत्र के लिए एक दशमलव पांच दो लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया है। इसके अलावा सरकार ने यह भी कहा है कि 32 फसलों की 109 नई किस्में लाई जाएंगी। 400 जिलों में फसलों का डिजिटल सर्वे किया जाएगा। इसके अलावा 6 करोड़ किसानों की जानकारी लैंड रजिस्ट्री पर लाई जाएगी। सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको ये याद रखनी है कि आदिवासी बाहुल तिरसठ हजार गांवों के लिए एक नई स्कीम चलाई जाएगी, जिसका नाम होगा पीएम जनजातीय उन्नत ग्राम अभियान योजना, और 5 राज्यों में नए किसान क्रेडिट जारी किए जाएंगे। तो ये प्रावधान किए गए हैं किसानों के लिए। अब हम बात करते हैं स्टूडेंट के लिए। तो 1 करोड़ युवाओं को अगले 5 साल में टॉप 500 कंपनियों में इंटर्नशिप का मौका दिया जाएगा, तो ये कहा है सरकार ने। और छात्रों को एडमिशन लोन मिलेगा और लोन का 3% पैसा सरकार के द्वारा चुकाया जाएगा। दोस्तों, अब हम रियल एस्टेट के लिए बजट डिस्कस करते हैं, यानी कि रियल एस्टेट का मतलब ये हो गया कि सरकार ने भवनों के लिए या कॉरिडोर बनाने के लिए या सड़कों के लिए कितना प्रावधान किया है। तो बिहार को इकतालीस हजार करोड़ रुपए का पैकेज दिया गया है, ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट कर लीजिएगा।
बिहार की सड़क संपर्क परियोजनाओं के लिए छब्बीस हजार करोड़ रुपए प्रदान किए जाएंगे। पटना पूर्णिया एक्सप्रेसवे, बक्सर भागलपुर एक्सप्रेसवे का डेवलपमेंट किया जाएगा, इस बात का प्रावधान किया गया है। और बिहार का जो बोध गया है उसमें जो महाबोधि मंदिर है उसके कॉरिडोर का निर्माण किया जाएगा। ठीक है, तो महाबोधि मंदिर का कॉरिडोर बनाया जाएगा। इसके अलावा विष्णुपद मंदिर के लिए कॉरिडोर बनेगा, यह काशी विश्वनाथ कॉरिडोर के विकास पर आधारित होगा। राजगीर के तीर्थ क्षेत्रों का भी विकास होगा। नालंदा को भी पर्यटन केंद्र के रूप में मजबूत करने के लिए डेवलपमेंट किया जाएगा। तो ये सभी प्रावधान किए गए हैं बजट 2024 में। 21,400 करोड़ रुपए की लागत से बिहार के पीर पैंती में 2400 मेगावाट का नया बिजली संयंत्र स्थापित किया जाएगा। और आंध्र प्रदेश को कितना पैकेज दिया गया है इस बजट में? 15,000 करोड़ का। आंध्र प्रदेश के पोलावरम सिंचाई परियोजना को पूरा किया जाएगा, इस बात का प्रावधान किया गया है। और विशाखापत्तनम चेन्नई और हैदराबाद बेंगलुरु इंडस्ट्रियल कॉरिडोर के लिए विशेष फंड का प्रावधान किया गया है। इसके अलावा दोस्तों 100 शहरों में या आसपास निवेश के लिए प्लग एंड प्ले औद्योगिक पार्क बनाए जाएंगे। और बिहार, झारखंड, बंगाल, ओडिशा और आंध्र प्रदेश के विकास के लिए पूर्वोदय स्कीम शुरू की जाएगी। तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाएगा। राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा विकास कार्यक्रम के तहत 12 औद्योगिक पार्क स्वीकृत किए गए हैं। इसके अलावा 30 लाख से अधिक आबादी वाले 14 बड़े शहरों में ट्रांजिट ओरिएंटेड डेवलपमेंट परियोजनाएं शुरू की जाएंगी। और 1 करोड़ शहरी गरीब और मिडिल क्लास के लिए पीएम आवास योजना 2.0 शुरू की जाएगी। ये भी एक नई योजना शुरू की जाएगी। तो शहरी क्षेत्रों में जो गरीब और मिडिल क्लास के लोग हैं तो उन्हें आवास उपलब्ध कराने के लिए पीएम आवास योजना शहरी 2.0 योजना शुरू की जाएगी। और चुनिंदा शहरों में 100 साप्ताहिक हाट या स्ट्रीट फूड हब बनाए जाएंगे। इसके अलावा ये कहा गया है इस बजट में कि पूर्वोत्तर क्षेत्र में इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की 100 से अधिक शाखाएं खोली जाएंगी। व्यापारियों के लिए क्या किया गया है इस बजट में, तो ये कहा गया है कि देश में 12 नए इंडस्ट्रियल हब बनाए जाएंगे। एमएसएमई के लिए क्रेडिट गारंटी स्कीम का दायरा बढ़ाया जाएगा और जो मुद्रा लोन की रकम है वो 10 लाख से बढ़ाकर 20 लाख रुपए कर दी गई है। तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाएगा। इसके अलावा सरकार ने यह कहा है कि सिडबी की नई ब्रांचें खोली जाएंगी, जिसमें से 4 ब्रांच इसी साल खोली जाएंगी। 50 multi product food unit setup के लिए फंड दिया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों सरकार ने यह कहा है कि इंटर्नशिप के लिए 500 टॉप कंपनियों में 5 करोड़ युवाओं को इंटर्नशिप प्रदान की जाएगी। दोस्तों व्यापारियों के लिए और क्या किया है सरकार ने, तो 20 तरह के खनिजों पर जो कस्टम ड्यूटी है वो घटाई गई है। इसके अलावा जो आयातित सोना चांदी है वो भी सस्ते होंगे क्योंकि इस पर भी कस्टम ड्यूटी घटाई गई है। मोबाइल फोन भी सस्ते होने वाले हैं, तो फोन और चार्जर पर ड्यूटी घटा करके 15% कर दी गई है। इसके अलावा एक्सपोर्ट के लिए बनने वाले लेदर गुड्स को जीएसटी में छूट दी गई है। सोना और चांदी के गहनों पर कस्टम ड्यूटी घटाकर 6% कर दी गई है, यानी सोना और चांदी के जो गहने हैं वो अब सस्ते होंगे क्योंकि उस पर जो कस्टम ड्यूटी है वो घटा दी गई है सरकार के द्वारा। प्लेटिनम पर 6.4% सीमा शुल्क घटाया गया है, यानी प्लेटिनम भी सस्ता होगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए क्या किया गया है सरकार के द्वारा, क्या प्रावधान किए गए हैं? तो फॉर्मल सेक्टर में पहली बार नौकरी की शुरुआत करने वालों को एक महीने का वेतन दिया जाएगा। पहली बार नौकरी पाने वाले 30 लाख युवाओं का एक महीने का पीएफ सरकार के द्वारा भरा जाएगा। म्यूचुअल फंड या यूटीआई में पुनः खरीदारी पर 20% टीडीएस वापस लिया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों सरकार के द्वारा ये घोषणा की गई है कि पीएम सूर्य घर योजना से 1 करोड़ परिवारों को हर महीने 30 यूनिट तक निःशुल्क बिजली दी जाएगी, लेकिन जिनके घर में सोलर पैनल लगाए जाएंगे उन्हीं को ये बिजली फ्री मिलेगी। दोस्तों सरकार ने इनकम टैक्स में बदलाव किए हैं, तो नई दरें पेश की हैं, जिसमें से ये कहा है कि 3 लाख रुपए तक इनकम टैक्स फ्री होगा और 3 से 7 लाख रुपए तक 5% इनकम टैक्स लगेगा, 7 से 10 लाख रुपए तक 10% इनकम टैक्स और 10 से 12 लाख रुपए तक 15% इनकम टैक्स लगेगा और 12 से 15 लाख तक 20% और 15 लाख से अधिक अगर आपकी इनकम है तो इस पर 30% टैक्स लगेगा। तो ये नई दरें पेश की गई हैं सरकार के द्वारा। तो महिलाओं और लड़कियों के लिए 3 लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया है सरकार ने। महिलाओं के लिए सरकार ने क्या किया है? तो महिलाओं और लड़कियों के लिए 3 लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया है सरकार ने। और हेल्थ के लिए बात करें तो कैंसर का इलाज अब सस्ता होगा क्योंकि महत्वपूर्ण उपकरणों और दवाओं पर कस्टम ड्यूटी घटाई गई है। ऑटोमोबाइल के लिए बजट में अगर हम बात करें तो बिजली भंडारण और समग्र ऊर्जा मिश्रण में रीन्यूएबल एनर्जी के लिए पंप स्टोरेज नीति लाई जाएगी सरकार के द्वारा। तो ये कुछ प्रावधान किए गए हैं सरकार के द्वारा। तो ये थी थ्योरी। अब हम टेस्ट लगाएंगे, यानी अभी तक आपने जो कुछ पढ़ा हुआ है उसका टेस्ट लगाने वाले हैं। तो आप इस पूरे वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा लें। तो पहला क्वेश्चन है, वार्षिक वित्तीय विवरण का उल्लेख भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 112 में। अगला क्वेश्चन है, देश का पहला बजट ब्रिटिश सरकार के वित्त मंत्री जेम्स विल्सन ने कब पेश किया था? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 1860 में।
अगला क्वेश्चन है, वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने जुलाई 2024 में अपने कार्यकाल का कौन सा बजट पेश किया है? तो उन्होंने अपने कार्यकाल का सातवां बजट पेश किया है और फरवरी 2024 में उन्होंने अपने कार्यकाल का छठवां बजट पेश किया था। और आपको याद रखना है कि सबसे अधिक बार बजट पेश करने वाले व्यक्ति कौन है, तो वो है मोरारजी देसाई। उन्होंने 10 बार बजट पेश किया था, इस बात को आप याद रखिएगा। स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया था? तो आर के शनमुखम चेट्टी ने स्वतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया था। अगला क्वेश्चन है, वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने अब तक का सबसे लंबा बजट भाषण किस वर्ष दिया था? 2020 में। अगला क्वेश्चन है, बजट 2024 में किन मुख्य जातियों पर ध्यान दिया गया है? आंसर हो जाएगा अन्नदाता, गरीब, महिलाएं और युवा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। ठीक है, तो इन चार जातियों पर ध्यान दिया गया है बजट 2024 में। बजट 2024 में सरकार ने कितनी प्राथमिकताएं बताई हैं? तो 9 प्राथमिकताएं बताई हैं, शुरू में हमने डिस्कस किया हुआ था इसको। अगला क्वेश्चन है, बजट 2024 के मुख्य विषय क्या है? रोजगार, कौशल प्रशिक्षण, एमएसएमई, मध्य वर्ग। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर। अगला क्वेश्चन है, सरकार के द्वारा रक्षा पर कितने प्रतिशत खर्च किया गया है? आंसर हो जाएगा 8%। सरकार ने रक्षा क्षेत्र के लिए कितने बजट का प्रावधान किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चार लाख चौवन हजार सात सौ तिहत्तर करोड़ रुपए। सरकार ने शिक्षा क्षेत्र के लिए कितने बजट का प्रावधान किया है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी एक लाख पच्चीस हजार छह सौ अड़तीस करोड़ रुपए। बजट 2024 में किसानों और कृषि क्षेत्र के लिए कितने बजट का प्रावधान किया गया है? आंसर हो जाएगा एक दशमलव पांच दो लाख करोड़ रुपए का। वित्त वर्ष 2024 में भारत की विकास दर कितनी रही है? तो वित्त वर्ष 2024 में भारत की विकास दर रही है कितनी? 8.2%। वित्त वर्ष 2024 में राजकोषीय घाटा कितना रहा है? तो इस पॉइंट को भी आप याद रखिएगा। तो आंसर हो जाएगा 5.6%। महिलाओं और लड़कियों के लिए कितने बजट का प्रावधान किया गया है बजट 2024 में? आंसर हो जाएगा 3 लाख करोड़ रुपए। अगला क्वेश्चन है, नए टैक्स रिजीम में 3 से 7 लाख रुपए तक की आय पर कितने प्रतिशत इनकम टैक्स लगेगा? तो आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर ए, यानी 5%। नए टैक्स रिजीम में 7 से 10 लाख रुपए तक की आय पर कितने प्रतिशत इनकम टैक्स लगेगा? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी 10%। फोन और चार्जर पर ड्यूटी घटाकर कितने प्रतिशत कर दी गई है? तो आंसर हो जाएगा 15%। राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा विकास कार्यक्रम के तहत कितने औद्योगिक पार्क स्वीकृत किए गए हैं? तो कितने औद्योगिक पार्क स्वीकृत किए गए हैं? 12।
अगला क्वेश्चन है, बिहार, झारखंड, बंगाल, ओडिशा और आंध्र प्रदेश के विकास के लिए कौन सी स्कीम शुरू की जाएगी? पूर्वोदय स्कीम शुरू की जाएगी। बजट 2024 में बिहार को कितना पैकेज प्रदान किया गया है? इकतालीस हजार करोड़ रुपए का। बजट 2024 में आंध्र प्रदेश को कितना पैकेज दिया गया है? पंद्रह हजार करोड़ का। कितने शहरों में प्लग एंड प्ले औद्योगिक पार्क बनेंगे? आंसर हो जाएगा 100। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में 21,400 करोड़ रुपए की लागत से पीर पैंती में 2400 मेगावाट का नया बिजली संयंत्र स्थापित किया जाएगा? आंसर हो जाएगा इसका बिहार। अगला क्वेश्चन है, नए टैक्स रिजीम में 10 से 12 लाख रुपए तक की आय पर कितने प्रतिशत इनकम टैक्स लगेगा? आंसर हो जाएगा 15%। तो ये थे दोस्तों बजट 2024 से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इससे पहले हमने थ्योरी डिस्कस की है, तो सभी आप नोट कर लीजिएगा, एग्जाम की दृष्टि से काफी इंपॉर्टेंट है। अब आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो आप ये बताइएगा कि स्वतंत्रता के बाद पहला बजट किसने पेश किया था? तो जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो यहाँ पर आपको daily current affairs का Pdf मिल जाएगा। इसके अलावा जो भी और इंपॉर्टेंट Pdf है वो यहाँ पर मिल जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों आपको नोटिफिकेशन भी यहीं पर मिलेंगी। Studykar के ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा। ऐप पर आपको paid course, Ebook, Test Series, PDF, daily quiz ये सभी मिल जाएगा। इसके अलावा Monthly Current Affairs, yearly current affairs, six month के current affairs की Ebook आपको हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में ऐप पर मिलेगी। तो इन सभी को प्राप्त करने के लिए ऐप को जरूर डाउनलोड करें।